तो दूसरे क्वेश्चन पे अगर हम बात करें तो आपका है which state in India is known for its association with land of palmyra palm. तो इस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद बहुत सारे बच्चों ने डेफिनेटली सर्च किया होगा और गूगल पे हम लोग जब सर्चिंग करते हैं तो कहीं लिखा हुआ मिला होगा कि Tamilnadu जो है वो वो स्टेट है जिसका आपका स्टेट ट्री की फॉर्म में माना जाता है palmyra palm को। लेकिन अब यहाँ पर एक चीज़ थोड़ी सी अंडरस्टैंड आपको करनी पड़ेगी कि एक्चुअली में जब कोई टर्म बोली जाती है तो वो टर्म किसके रिस्पेक्ट में बोली जा रही है और क्यों बोली जा रही है, है ना। तो यहाँ पर भी आप लोगों के लिए अगेन एक और प्रूफ है और उस प्रूफ को आप लोग एक बार पढ़िए, अच्छे से देखिए। ये मैंने पूरा का पूरा जो है रिसर्च जर्नल को जो पेपर है एक पूरा का पूरा, उसको यहाँ पर मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। और इसमें palmyra palm इंपॉर्टेंस जो है इंडियन agriculture में क्या है, और ये आपका जो है दो रिसोर्सेज से इसको जो है फॉलो अप किया गया एक प्रकार से, दो लोगों ने यहाँ पर आपका जो है एक प्रकार से कह सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर एक हीरालाल जना है और एक आपका आ, सुचानंदा जना है, ठीक है। तो ये दोनों ही आपके विश्व भारती यूनिवर्सिटी जो है एक तो वेस्ट बंगाल के अंदर और दूसरा यहाँ पर आपका अगर हम बात करें तो कॉलेज ऑफ agriculture जो डिपार्टमेंट ऑफ agriculture एक्सटेंशन है वहां से ये दोनों पर्सन है और इन्होंने इसके बारे में जो है आपको एक आर्टिकल पूरा लिखा हुआ है। और ऐसा ही अगर हम बात करें तो और भी मैं बहुत सारे रिसोर्सेज आपको दे सकता हूँ, लेकिन उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। आप इसको समझने की कोशिश करना कि ये क्या है। तो देखो palmyra ट्री जो है वो क्या है, आपका एक टॉल एंड स्वेइंग ट्री है जो कि आप लोग उसको जो है ब्रसस फ्लेबी लीफर बोलते हैं। और जो यहाँ पर ब्रसस वर्ड है उसका जो है वो ग्रीक वर्ड से लिया गया है जिसका मीनिंग होता है कि leathery covering of the fruit, ठीक है। और फ्ले फ्लेबेलीफर का मतलब होता है कि फैन बियरर, मतलब जिसके अंदर फैन आपके क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। बट यहां पर आपको बताना चाहूंगा कि palmyra palm जो है वो आपका पाम ट्री पाम फैमिली से बिलोंग करता है। और यहां पर देखो लास्ट एक लाइन लिखी है कि Palakkad district of Kerala is popularly known as land of palmyra trees. तो यहां पर लैंड ऑफ palmyra जो ट्रीज है या palmyra palm है वो आपका एक पलाक्कड़ डिस्ट्रिक्ट है Kerala का, उसको बोला जाता है। तो यहां पर वही क्वेश्चन पूछा गया था कि जो आपका लैंड of palmyra palm है वो किससे एसोसिएटेड है, तो वो आपका वहां पर डिस्ट्रिक्ट को ना पूछकर उन्होंने स्टेट पूछ लिया था। तो ये आपका यहां पर क्या जाएगा, Kerala जाएगा। लेकिन आगे ये भी मेंशन किया हुआ है कि palmyra जो ट्री है वो आपका ऑफिशियल ट्री है, स्टेट ट्री है किसका, Tamilnadu का। और इसको तमिल कल्चर के अंदर जो है कड़फा हा जो है या फिर नुंगू जो है इसको बोला जाता है, या फिर सेलेस्टियल ट्री के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो यहां पर यह चीज बहुत जरूरी है। अब इसके कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस को हमें नहीं पढ़ना है, लेकिन आप लोग इस चीजों को समझिए कि एक्चुअल में दिया क्या गया है ना। तो कहीं भी कोई चीज जो दी जाती है उसका रियल मीनिंग फाइंड आउट करो। और ऐसे ही मतलब आप जो आ, कोई भी देखो आपका क्वेश्चन करना, मैं बार बार बोलूँगा कि तुम क्वेश्चन करो, हजार क्वेश्चन करो, कोई दिक्कत नहीं है। तुम क्वेश्चन मार्क भी क्रिएट करो कि सर आप गलत हो, डेफिनेटली हम लोग एक्सेप्ट करेंगे, लेकिन आप फैक्ट को समझो, आप तथ्यों को समझो, आप ऑथेंटिसिटी को समझो। मैं बार बार आपको बोलता हूं, तो इसीलिए ये चीजें जरूरी है, ठीक है, कि किसके बारे में आप लोग क्या पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ऑथेंटिक प्रूफ्स को फॉलो करो, मैं बार बार आपको बोलता आया हूं। और बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो आपका हमने प्रोवाइड आपको करवा दी है, लेकिन फिर भी हम लोग उनको याद नहीं कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि रीजन यही है कि हम उलझे हुए हैं इन बातों के अंदर। और दूसरी बात, आप जिन बुक्स का एग्जाम्पल लेकर आते हो, मैं किसी बुक को बुरा नहीं कह सकता हूं। क्यों नहीं कह सकता हूं? क्योंकि हर बुक अपने आप में परफेक्ट है, हर बुक के अंदर थोड़ी बहुत मिस्टेक कहीं ना कहीं हो जाती है, और वो चीजें मतलब एक वाजिब बात है यार, गलती होना हर इंसान के लिए पॉसिबिलिटी है, तो इसलिए इन चीजों को समझो, है ना। तो आपका ये जो है इसके अंदर आंसर क्या होगा, यहां पर Kerala होगा, ये आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। तो प्रूफ भी मैंने दे दिया है, अगर आपको देखना हो तो आप लोग देख लेना, लेकिन इसमें ना तो Tamilnadu आएगा ना ही आपका odisha आएगा, तो आंसर क्या रहेगा जी, Kerala, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते।